दोस्तो, काइन मास्टर से वीडियो एडिटिंग करने के लिए आपको अपने काइन मास्टर ओपन कर लेना है ओपन करने के बाद आपको कुछ इस तरह से इंटरफेस देखने को मिलेगा यहाँ पर आपको simply create now पर click कर देना है चलिए यहाँ पर मैं create now पर click कर देता हूँ create now पर click करने के बाद यहाँ पर आपको वीडियो की category आ जाएगी कि आप किस तरह का वीडियो बनाना चाहते हैं यहाँ पर अगर आप YouTube वीडियो बनाते हैं YouTube के लिए तो आपको 16.9 पर choose कर लेना है और अगर आप जो है Instagram के लिए बना रहे हैं तो आपको यहाँ पर 9.16 पर click कर लेना है तो यह आप देख सकते हैं अगर आप short वीडियो बना रहे हैं तो और यहाँ पर आपको Instagram के लिए 1.1 पर click करना है बांकि other platform का भी available है तो यहाँ से simply मैं आपको YouTube वीडियो कैसे edit करते हैं वो बताने वाला हूँ तो यहाँ पर आपको 16.9 पर click करने के बाद यहाँ पर कोने पर next कर देना है next करने के बाद आपके पास कुछ इस तरह से interface खुलके आएगा सबसे पहले आपको video चूस कर लेनी है कि आपको कौन सा video edit करना है तो आपके पास phone में जो भी video save होंगे वो आपके पास यहाँ पर आ जाएंगे और यहाँ पर आप कोने में देखेंगे तो यहाँ पर video और photo दोनों का option यहाँ पर आपको दे रखा है तो आपको simply इस वाले पर click करना है चलिए यहाँ पर मैं पहले video वाले section पर choose कर लिया तो देखिए अब जो भी हमारे phone की video है वो पूरी video वीडियो आ गई अब यहाँ से हम अपने एक video को choose कर लेते हैं जिसको की हमें edit करना है तो simply मैं अपने camera वाले option पर आ जाता हूँ और यहाँ पर मैं अपना जो एक video है चलिए यह मेरा एक video है इस पर मैं choose कर लेता हूँ तो यह हमारा video आ गया अब हमें इस video के अंदर हमें इस video को अगर cut करना है यहाँ पर देख सकते हैं कौने पर आपके पास सारे option इसमें आपको सारे option यहाँ पर आपको मिल जाएंगे तो यहाँ पर आपको अच्छे से देख लेना है मैं आपको बता देता हूँ देखिए अगर मुझे इस video को cut करना है तो simply हमें जहाँ से हमें cut करना है यहां पर ऐसे चूश करते हम यहां कैंची वाले आइकन पर क्लिक करेंगे और हमें अगर साइड से कट करना है तो साइड वाल इस पर क्लिक करना है और अगर हमें साइड से नहीं क्लिक करना है बीच से क्लिक करना है कहीं पर तो हमें यहां पर बीच पे क्लिक कर सकते हैं shift वाले पे तो हम बीच से कट कर सकते हैं तो यहां से जो है यह बीच से कट हो गया आप देख सकते हैं और जो यह प्लस का आइकन है यहां पर यहां पर मैं कुछ और भी यहां पर edit कर सकता हूं यहाँ पर कुछ और set कर सकता हूं तो यह तो मैंने आपको सिखा दिया कि वीडियो को cut कैसे करते हैं उसके बाद यहाँ पर जब नीचे आएंगे तो आप वीडियो की speed भी बढ़ा सकते हैं आप यहाँ से वीडियो अपने हिसाब से कम जादा कर सकते हैं तो यहाँ पर जैसे आप यहाँ पर कम जादा करेंगे और यहाँ पर आपको अगर audio को mute करना है तो यहाँ से आप audio mute करके यहाँ पर आप वीडियो की speed को कम भी कर सकते हैं और वीडियो की speed को बढ़ा भी सकते हैं यहाँ पर ok कर देंगे तो जो हमारा जो वीडियो है वो देखिए कि अब जल्दी-जल्दी कम धीरे-धीरे हो गया और अगर मैं इसको speed को बढ़ाऊंगा तो ये जो है हमारा speed वीडियो का वो काफी बढ़ जाएगा तो देखे जैसे अब यह हमारा जो speed है वो बढ़ गया है अब जैसे मैं इसको play करके देखता हूँ तो देखे जल्दी जल्दी होड़ा है यह जो है हमारा वीडियो जो है यह इसकी speed बढ़ चुकी है तो इस तरह से आपको यह कर लेना है अभी simply मैं इसको अभी normal रहने देता ह हूँ ठीक है अब अब हमारे पास और option है यहां पर देखिए और नीचे की तरफ आएंगे तो आप अगर वीडियो को round करना चाहते हैं तो इस वाले पर आपको क्लिक करना होगा और यहां पर अगर आप voice change करना चाहते हैं तो वह भी आपका आउस अभी लेवल यहां पर maximum सा सारे quality आपको मिल जाएंगे तो यहां से आपको यह चीज कर लेनी है और main चीज जो काम आती है वो है या तो आपको किसी वीडियो का आवाज को remove करना है आपको कोई दूसरा आवाज देना या कोई music लगाना है तो जैसे आप यहां पर इस पर क्लिक करेंगे music वाले पर जैस फोन में गैली में वीडियो सेव होगी फोन में music वो music आप लगा सकते हैं फिलाल मेरे फोन में कोई music नहीं है इसलिए यहां पर option नहीं आ रहा है अगर आपके पास कोई भी पहले से आपने music डाउनलोड कर रखा होगा तो आपके पास music आ जाएगा तो आप music अपने वीडिय कोई भी other video लगानी है तो उसके लिए हमें जो है layer पे click करना पड़ता है देखिए यहां पर हमें layer पे click करेंगे और यहां पर media पे click करेंगे और यहां पर एक कोई भी अगर हमें इसके उपर photo लगानी है तो जैसे मैं यहां पर यह photo choose कर लेता हूँ तो देखिए यह जो photo है इसको आप कम जादा करके लगा सकते हैं, यह जो वीडियो है, वीडियो में एक्जाम्पल्स लिए, यह मैं आपको फोटो दिखा रहा हूं, कि कुछ इस तरह से आप इसको लगा सकते हैं, तो जैसे आपका वीडियो पले होगा, तो आप इस फोटो जैसको आप किस तरह से चाहते हैं तो यह इसका जो style है वो भी आप change कर सकते हैं आप देख सकते हैं side से लाना है या इसमें अलग लग आप effect डाल सकते हैं जो भी आपको वीडियो में photo लगानी है आपने कई यूटूबर का ऐसे देखा होगा ठीक है घुमा के round करके यह आप ऐसा कर सकते हैं ठीक है यह हो गया photo लगाने का मैंने आपको बता दिया उसकी बात जो है अगर यह वीडियो है इस वीडियो में हमें कोई अलग वीडियो जोरना है तो उसके लिए हमें layer पे click नहीं करना है यहां पर हमें media पे click करना है और यहां से हमें कोई दूसरा वीडियो लाना है तो उसके लिए हमें कोई भी वीडियो चूश कर लेते हैं जैसे for example मेरा एक वीडियो है इसको मुझे यहाँ लाना है तो जैसे मैंने यहां किया तो देखिए अब ये वीडियो मेरा आ गया यहाँ पर तो देखिए जो पहले वाला वीडियो है यह वो है और साथ में इसके यह आ गया तो आप देख सकते हैं यह वीडियो आ गया अब जो है हम इसको रिमोप कर देते हैं फिलाल कर अगर कोई हमसे गलती होती तो यहाँ पर आपको डिबा सा दिख रहा होगा यह डिलीट का बटन है आप इस पर कर देंगे तो जो आपको नहीं चाहिए जो आपको सेटिंग नहीं करनी है वह यहाँ से इसको डिलीक कर देते है अभी मैंने यह वीडियो डाला था और इसको मैंने हटा दिया अगर मेरे को लग रहा है कि नहीं वह वीडियो ठीक था तो यहाँ पर आपको यह तीर वाले आइकन पर टलिक करना हूँगा तो देखेए वह जो वीडियो है वो हमें background change करना है तो हम वो कैसे कर सकते हैं तो सबसे पहले हमें क्या करना है जो है इस video को पहले आपको video नहीं लेनी है video का आपको हटा देना देखिए जैसे मैंने इसको video हटा दिया उसके बाद हमें media पे आना है और हमें background लेना है तो आप जो भी background वीडियो के पीसे लगाना चाहते हैं वो आप यहां से बैग्राउंड को चूज कर सकते हैं For example, यहां पर काइन मास्टर का ही बैग्राउंड है यह सारा अगर आप अपने फोन से लेना चाहते हैं तो आप अपने फोन से भी ले सकते हैं भी आपके फोन में इमेज लगाना चाहते हैं For example के लिए अगर मैं कोई अपना ही इमेज लगाना चाहता हूँ जैसे कि यह हमारा एक वीडियो यह इमेज हो गया इसको हमें जितनी दिर का हमारा वीडियो है उतना दिर हमें इसको आगे कर लेते हैं ठीक है? अब हमें क्या करना है कि यह लेयर पर आना है इस पर लेयर पर आए फिर हमें यहां पर मीडिया पर आ गए मीडिया पर आने के बाद जो है हमें वो वीडियो चूस कर लेनी है जो की हमें वीडियो लगानी है उस बैग्राउंड के उपर तो चलिए मैं वहाँ से वो वीडियो को चूस कर लेता हूँ जो मेरा वीडियो है वो ये रहा ठीक है अब इस वीडियो को जो है हमें क्रॉप कर लेना है तो क्रॉप का भी ऑप्सन यहाँ पर आपको मिल जाएगा यहाँ पर आप देख सकते हैं नीचे की तरफ देख रहे होंगे तो यहाँ पर आपको क्रॉपिंग लिखा हुआ दिख रहा है ठीक है इस पर हमें क्रॉपिंग पर क्लिक कर लेता है जैसे हम यहाँ पर क्रॉप पर क्लिक करेंगे और मार्क को इलेंबल कर देंगे उसके बाद यह हमारे पर mark आ जाएगा और यहां से हम जितना भी हमने green screen में suit किया इस video को उतना यहां से हम इसको cut कर लेंगे तो देखी यहां पर हमने adjust कर दिया और यहां से simply कर दिये click तो यह जो है हमारा यह video cut हो गया अब इस video को हमें थोड़ा सा जूम करना है तो यहां पर आप तीर के आकन पर ज्यादे करेंगे कम ज्यादे करके यहां से आप जूम कर सकते है ठीक है यह तो होगी आपका अब यह जो है हमारे वीडियो में यह green आ रही है पीछे जो है background green green आ रहा है तो इसको हमें remove करने के लिए क्या करना है जैसे आप इदर नीचे के option पर आएंगे यहां पर आपके बाद जो भी option होगा तो उसके लिए यहां पर देखिए chroma key दिख रहा होगा आपको तो यह जो है chroma key इस पर हमें click करना है इस video का background को remove करने के लिए जैसे हम इसमें chroma key पर click करेंगे और यहां पर जैसे इसको enable कर देते हैं तो देखिए जो हमारा है वो background remove हो चुका है और यह हमारे पाद दो option आ गए हैं तो इस दो option से हमें क्या करना है कि remove कर लेना है ऐसे करके देख सकते हैं आप इस यहां से green screen पर suit करना होगा green screen पर अगर आप कोई भी video को suit करते हैं तो आपका background बहुत ही अच्छे से remove हो जाता है अभी जो आपने video देखा वो मैंने green screen पर suit कर रखा था इसलिए हमारा जो video का जो screen वो था background वो बहुत जल्दी remove हो गया ठीक है तो आप यहां पर देख सकते हैं मैंने काफी adjust कर दिया और यहां पर हमें सही की निसान पर click कर दिया ठीक है अब जो देख सकते हैं थोड़ा थोड़ा यह हड़ा हड़ा सा और आ रहा है था हमें थोड़ा सा और इसके थोड़ी से और मैनत करनी होगी थोड़ा सा में और इसको अच्छे से कर लेते हैं तो जो है यह जो हरा रसा यह बिल्कुल भी नहीं दिखना चाहिए ठीक है तो आप अपने हिसाब से यहाँ पर एड़ेस्ट कर सकते हैं ठीक है अब देखिए थोड़ा है पहले से बेतर है अब देख सकते हैं हमने वीडियो का जो बेग्राण है पूरा चेंज कर दिया है और पीछे जो मैंने बेग्राण लिया था उसके ओपर ये वीडियो आ गए अब हमें लग रहा है कि हमारा पूरा वीडियो एडिट हो गया है अब हमें कुछ नहीं करना है तो उसके लिए अब एक चीज और रहा है अब इसमें हमें कुछ लिखना है तो text कैसे डालेंगे तो यहाँ पर देखे जैसे आप फिर से layer पर आएंगे तो आप यहाँ पर आपके पास text का भी option आ गया तो यहाँ पर for example मैं इस पर कुछ लिख देता हूँ चलिए मैं यहाँ पर for example के लिए month to लिख दिया ठीक है तो यहाँ पर देख सकते हैं आप यहाँ पर यह मेरा text जो है यह आ गया अब इस text का जो है हमें color change करना है तो उसके लिए यहाँ पर जैसे आपके बाद काफी option आ रहे है तो यहाँ पर देख रहे हैं यह जो color है कोने में सफेद का इस पर click करने के बाद आपके बाद multiple color आ जाते हैं उसके बाद आपको इस color को कोई भी color को choose कर लेना है जैसे for example मैंने लाल color choose कर लिया उसके बाद लाल कर चूश करने के बाद हमें सही के निसान पर click कर देंगा अब यह देखिए जो मरा text है वो लाल हो गया अब इस text में हमें effect डालना है तो वो कैसे डालेंगे तो जैसे आप देखेंगे तो animation के उपर click करेंगे आपके बाद अलग-अलग आ जाते हैं option text में effect डालने का ठीक है एक तो यह हो गया और अगर हमें कोई नीचे और भी option है जैसे नीचे वाली overall animation यह सब डालना है तो आप वो अपने हिसाब से यहाँ पर text में effect भी डाल सकते हैं अब यह हो गया उसके बाद हमें कहीं पर इसमें mark करना है वीडियो में तो वो कैसे करेंगे तो उसके लिए फिर से हमें इस layer पर आना है और यहाँ पर देखिए यहाँ पर marker का option आ रहा होगा तो यहाँ पर हमें marker के option पर click करेंगे जैसे ही तो आप यहाँ पर जहाँ भी कुछ लिखना है तो आप यहाँ पर देख सकते हैं यहाँ पर मैं mark कर सकता हूँ देखिए जैसे कि मैं यह mark कर रहा हूँ तो देखिए यह mark हो गया अब चाहते हैं मार का color change हो तो उसके लिए जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे तो आपके मल्टि प्लस color आ जाते हैं यहाँ पर मार का color भी change कर सकते हैं ठीक है अगर आपको नहीं चाहिए इसको मिटाना है तो आप यहाँ से इसको मिटा भी सकते हैं जैसे अब क्या आइकन पर क्लिक करेंगे तो यह जो हमारा है वो मिटने लग जाएगा तो यह आप अपने हिसाब से कर सकते हैं ठीक है अब फोड़ एक्जामपल आप हमें कुछ नहीं चाहिए हमारा जो वीडियो है वो complete हो चुका है अब हमें कुछ edit इसको नहीं करना है तो उसके लिए हमें क्या करना है simply क्या करेंगे तो आप यहां से कोने होई देखेंगे तो आपको तीर का आइकन दिख रहा होगा यह जो तीर का आइकन है आप यह देख सकते हैं इस पर हमें क्लिक कर देना है जैसे आप क्लिक करेंगे तो आपके पास वीडियो की रेजुलेशन आ जाएगी कि आपको यह जो वीडियो है वो किस टैप से यह सूट करनी है मतलब क्या क्वालिटी चाहिए आपको इस वीडियो का तो फॉर एग्जांपल यहां पर आपके पास तिनों सारे आप्सन आ रखें जो मैक्समाम जो यूटूब के लिए होता है वो 720p पे हम लोग करते हैं अधिकतर यूटूबर यही करते हैं अगर आपके फोन में स्पेस है तो आप Full HD में भी कर सकते हैं फिलाल हम जो है HD में सेव करने वाले हैं तो हमें इसी पे क्लिक करने देना है और यहां पर जो है यह 25 MPL या 30 इस पर हमें 30 पर ही रहने देना है और simply हमें जो है इसको सेव कर देना है सेव करने के बाद जो है यह सेविंग हो रहा है जब तक हमे वीडियो सूट नहों उसके बाद जैसे दोश्टों मैं जो वीडियो है ये सेव हो चुका है अब यहांते मैं इसको आपको प्ले करके दिखा देता हूँ आप देख सकते हैं तो चली यहां से में वेएगन पर तरह से आ रहा है, आप देख सकते हैं, साड़ी जानकरी आपको दिख़े होगी, जैसे, जैसे मैंने यैडिट किया है, पूरी उसी तरह से सेम बिल्कुल भी अलग नहीं है, यहाँ पर, वैसे तो सेम यहाँ पर वीडियो चल रहा है, तो आप भी बहुत ही आसानी से इस तरह से आप अपना वीडियो एडिट कर सकते हैं अगर आपको एडिट करने में कोई भी दिक्कत आती हैं तो आप नीचे comment box में comment कर सकते हैं मिलते हैं किसी next वीडियो में तब तक